Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज की वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि study centre जो हैं अभी तक क्यों नहीं Allot हुए हैं, वो उनका देरी का क्या कारण है। तो ये जो न्यूज़ जो है वो देहरादून से आ रही है, उसमें यह कि 5000 dled प्रशिक्षुओं को सेंटर आवंटित नहीं। तो देहरादून की न्यूज़ है 21 जनवरी की। dled प्रशिक्षण के लिए राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान Nios में रजिस्ट्रेशन कराने वाले प्रशिक्षुओं को अभी तक study centre आवंटित नहीं हुए हैं। dled study centre रविवार से शुरू हो जाएंगे। मतलब जो study centre जो हैं रविवार यानी आज से शुरू हो जाएंगे। प्रशिक्षण के कार्यक्रम अवकाश के दिनों में खास तौर पर रखे गए हैं, जिससे स्कूलों में बच्चों की पढ़ाई का नुकसान न हो। study centre आवंटन के संबंध में सूचना Nios की वेबसाइट पर अपडेट की जाएगी। निजी और सरकारी विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों को dled प्रशिक्षण करना अनिवार्य कर दिया गया है, जिसके तहत राज्य के जिलों में study centre बनाए गए हैं। इन सेंटरों पर dled प्रशिक्षुओं को प्रशिक्षण दिया जाएगा। इसके लिए कार्यशाला में भाग लेना पड़ेगा। इसके अलावा अन्य कार्यक्रम कराए जाएंगे। कार्यक्रम study centre पर ही होंगे। Nios website पर स्टडी सेंटरों की सूचना दे दी गई है, लेकिन राज्य में 5330 प्रशिक्षुओं को अभी तक study centre आवंटित नहीं हो पाए हैं। इस संबंध में Nios ने शिक्षा विभाग को सूची भेज दी है। आवंटित सेंटर पर ही प्रशिक्षुओं को प्रशिक्षण दिया जाएगा। सबसे ज़्यादा ऊधम सिंह नगर के 1550, हरिद्वार के 1205 और देहरादून के 1038 प्रशिक्षु हैं, जिनका study centre आवंटित नहीं किया गया है। इसके अलावा अल्मोड़ा के 119, बागेश्वर के 109, चंपावत के 9, नैनीताल के 401 और पौड़ी के 6 और पिथौरागढ़ के 1 और रुद्रप्रयाग के 343, टेहरी के 40 और उत्तरकाशी के 250 प्रशिक्षुओं का study centre आवंटित नहीं हुआ है। अपर निदेशक बेसिक BS Rawat ने बताया कि जिन अप्रशिक्षित शिक्षकों ने देर से रजिस्ट्रेशन कराया उन्हें study centre अभी तक आवंटित नहीं हो पाए हैं। इन्हें सेंटर आवंटित कर दिए जाएंगे। Nios के रीजनल अधिकारी प्रदीप रावत के मुताबिक study centre के आवंटन के संबंध में वेबसाइट पर जानकारी उपलब्ध है, लोग वहां से जानकारी ले सकते हैं। तो इस प्रकार से जिन्होंने Nios के डेट एक्सटेंड होने के बाद रजिस्ट्रेशन कराया है उनके study centre Allot होने में प्रॉब्लम आ रही है। उनका डाटा अभी तक Nios की वेबसाइट पे अपलोड नहीं किया गया है और जल्द से जल्द डाटा जो है वो अपलोड कर दिया जाएगा। लेकिन जहां पे जीरो है study centre वहां पर भी शो नहीं कर रहा है। तो इस प्रकार से जहां जीरो है तो वहां तो इन्फॉर्म अभी study centre ही नहीं बने हैं, इसलिए जब study centre बन जाएंगे वैसे ही डाटा अपलोड हो जाएगा और वहाँ पे आपका रेफरेंस नंबर के थ्रू आप अपना अलॉटेड study centre देख सकते हैं। तो अगर दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.